Guys, we are back again with a new video.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब?
तो कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके बताएं कैसे हैं आप लोग। आज हम क्या देखने वाले हैं, latest TikTok videos.
Imran Khan latest TikTok videos.
बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी इमरान खान की टिकटॉक करो, हमने कहा चलो देखते हैं इमरान खान की टिकटॉक। काफ़ी दिन से नहीं लाया ना मैं, चले देखते हैं इमरान खान की टिकटॉक।
हम्म।
दो देखते हैं इसमें हमें क्या देखने को मिलता है। इमरान खान का डायलॉग, इमरान खान की एक्शन, इमरान खान का वो बोलना क्या हम गुलाम हैं, <laughs> ये बहुत फेमस लाइन हो चुकी है।
हाँ, ये तो
चले
ये तो लाजमी होगा ही।
हाँ चले वीडियो देखते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके वीडियो उधर भी देख लेना, उनको भी सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, मैं भी सब्सक्राइब का बटन दबा दो, लाल होगा। Here we go.
लश्कर भी तुम्हारा है, कानून भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा है। खून पश्तून ज्यादा नहीं बहने वाला, जुल्म का दौर बहुत दिन नहीं रहने वाला। इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा, तुम हो फिरौन तो मूसा भी जरूर आएगा।
ये ओ
में इन्होंने मेरे ऊपर क्या क्या कैंपेन्स नहीं चलाए, लेकिन जलील नहीं कर सकते क्योंकि ऊपर वाले के फैसले के बाद जिल्लत नहीं आती। और इन्होंने इतना पैसा खर्च किया अपने ऊपर, आपके अवाम के टैक्स के पैसों से अपने इश्तिहारात दिए, इज्जत नहीं मिली इनको क्योंकि ऊपर वाले के हाथ में इज्जत।
मेरी जान इतनी जरूरी नहीं जितनी आपकी आजादी इस मुल्क को जरूरत है।
ओ
जब मेरे से इंटरव्यू में पूछा कि आप अमेरिका को बेच देंगे, यानी कि फिर से उनकी जंग में शरीक होंगे, तो तब मैंने कहा एब्सोल्युटली not.
वो के ऊपर आज बात करना चाहता हूं खास तौर पे। एक है खुददारी, दूसरी इंसाफ। जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, मायूसी हुई मुझे, लेकिन मैं ये वाज़े कर दूं कि सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की अदलिया की मैं इज्जत करता हूं। मैंने आ, एक ही दफ़ा जेल गुजारी है और वो आज़ाद अदलिया की तहरीक के अंदर मैं जेल में गया, क्योंकि ये मेरा ईमान है कि जब तक एक मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं होता, कोई भी मुहज़्ज़ब माशरा, उसकी बुनियाद इंसाफ पे होती है, और जो इंसाफ के गार्डियन होते हैं वो आपकी अदलिया होती है।
यस।
बाहर से हमारा ही दोस्त जिसके लिए हम जंग लड़ रहे हैं, वही आके यहाँ ड्रोन अटैक कर रहा था। क्यों ये दोनों बोल नहीं रहे थे? मैं आपको बताता हूं कि ये दो डाकू क्यों नहीं बोल रहे थे। इस मुल्क से जो पैसा लूट के इन्होंने बाहर के मुल्कों में और बैंकों में और बड़े बड़े महल्लात लिए हुए थे, इनको डर था कि जिस दिन ये कहेंगे कि सर ये क्या कर रहे हैं आप, ये ना करें, वो इनकी प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे।
इलेक्शंस नहीं है, ये हकीकी आजादी की जिहाद है।
हमारे मुल्क के ऊपर बैरूनी साजिश के तहत चोरों को मुसल्लत किया गया। उन चोरों ने आके ग्यारह सौ अरब रुपए का डाका मारा है, अपनी चोरी माफ करवा ली और मुल्क को महंगाई की दलदल में धकेल दिया और माइशत तबाह कर दी।
ओ ग्यारह सौ अरब।
आपने सब ने निकलना है, सबको निकालना है और इन्होंने सिर्फ एक तरह जीत सकते हैं, धांधली के तहत। हमने धांधली को शिकस्त देनी है, लोगों को निकालना है और इंशाअल्लाह इस मुल्क को हकीकी तौर पे आजाद करना।
कौन कौन वोट देगा इमरान खान को और कौन शहबाज शरीफ?
Either you surrender or you fight for your freedom till death.
oh पीछे गाड़ियों देखो, full Don Vibe.
What will you do?
ओहो
I ask myself this question. And my belief is कि कौम को आज कहना चाहता हूं, आप जब वोट डालें तो ये समझ जाएं कि अगर इस मुल्क में आप आजाद फॉरेन पॉलिसी चाहते हैं तो कभी उस पार्टी के पार्टी को वोट ना डालें जिनके सरबराह के पैसे और दौलत और जायदाद मुल्क से बाहर पड़ी है।
हम्म
वो कभी आजाद फॉरेन पॉलिसी नहीं बनाएंगे।
और इन्होंने तो पैंतीस साल लूटा है। और मरियम नवाज, मरियम नवाज तुम चोर हो, चोर, और चोरों की बेटी हो, तुम्हारा तारुफ सिर्फ यही है।
ओ दो हजार
मुझे अपना सिर्फ एक कारनामा बता दो जो तुमने पाकिस्तान के लिए किया है।
उनका नाम भी मरियम ही है।
तारे हम बेकारी कौम नहीं, हम बड़ी खुददार कौम है। जब हम अपनी खुददारी पे आएंगे ना तो तुम लोगों को भागने की जगह नहीं मिलेगी।
ओ
खुदा की कसम, जिस दिन नवाज शरीफ आएगा, मैं पाकिस्तानियों से अपील करती हूँ, उसको एयरपोर्ट पे ही गंदे अंडे, गंदे टमाटर जूतों से इस्तकबाल करो। मैं हाथ जोड़ के अपील करती हूँ पाकिस्तानियों, ये वक्त है अपनी खुददारी दिखाने का।
ओ
हर मसला, हर मसाइल अपनी जगह, लेकिन देखो राजिक वो ऊपर बैठा।
ओ मुझे क्यों निकाला? <laughs> ओहो
क्या डर क्या वहम क्या खौफ से, जिस पुश्त पे लाख दुआएं हों, हो जिनके लहू में बहती वफा, मेरे सामने लाख।
ओ ओ।
जदी पुश्ती दिल और दिमाग से आजाद है, ये गुलाम नहीं हो सकता।
ओह ओह पठान, कौन है पठान?
जो पठान होगा वो आजाद होगा।
जब लोगों की चालों से परेशान हुआ तो कुरान ने कहा, दुश्मन की चालों से परेशान न हुआ कर, बेशक तेरा रब बेहतरीन चाल चलने वाला है।
ओ
वो संग गिरा जो हायल है, रस्ते से हटाकर दम लेंगे।
वाह,
हम राह वफा के रहरू है, मंजिल ही पे जाकर दम लेंगे।
ये स्पीच बहुत ही अच्छी थी, है ना?
ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी है तलवार भी है, या बज़्म जहां महकाएंगे या खून में नहा कर दम लेंगे। अरबाब हुकूमत से कह दो, ये अज़म किया है हम सब ने, जो हक के मुकाबिल आएगा हम उसको मिटा कर दम लेंगे।
क्या हम कोई गुलाम हैं? ओह
हम एक खुदा के कायल है, पिंदार के हर बुत तोड़ देंगे। हम हक के निशान हैं दुनिया में, बातिल को मिटा कर दम लेंगे।
हाँ,
जो सीने दुश्मन चाक करे, बातिल को मिटा कर खाक करे, ये रोज का किस्सा पाक करे, वो ज़र्ब लगा कर दम लेंगे। ये फितना व शर के परवरदा तखरीब के सामान लाख करे, हम बज़म सजाने वाले हैं, हम बज़म सजा कर दम लेंगे। ये अमरीकी दलाल भला क्या खाक डराएंगे हमको, हम राह वफा के रहरू है, मंजिल ही पे जाकर दम लेंगे। इस देश के जर्रे जर्रे को हम अपने खून से सींचेंगे, अल्लाह की कसम इस धरती को गुलजार बनाकर दम लेंगे।
अरे
जिस खून शहीदा से अब तक गुलरंग हुई है ये जमीन, उस खून के कतरे कतरे से तूफान उठाकर दम लेंगे।
इसमें जो है सब क्या क्या पता उनमें से कुछ लोग देख रहे हो।
देख रहे हो। हाँ,
कौन कौन गया था इनके जलसों पर यार, बताओ यार, हमें भी पता चले कौन कौन गया हुआ है।
बेस्ट वीडियो लाइंस बहुत अच्छी थी।
लाइन्स तो बहुत अच्छी थी और मज़ा आ गया इस टिकटॉक का। काफ़ी अच्छी टिकटॉक थी, काफ़ी मतलब कि सपोर्ट इमरान खान के लिए था और इमरान खान मतलब कि सच्चे बंदे लगते हैं, छोड़ो तो अच्छे ही है।
हम्म।
<laughs> शहबाज शरीफ को आप वोट देंगे या इमरान खान को, कमेंट करके बताना और कमेंट करके बताना कैसी लगी वीडियो, कैसा लगा हमारा रिएक्शन।
हाँ।
और भी इमरान खान की टिकटॉक चाहिए तो कमेंट करके बताओ। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल।